डियर स्टूडेंट्स, हमने अपने लास्ट की वीडियो में जाना था कि मनोविज्ञान क्या है, मनोविज्ञान का उदय कैसे हुआ और मनोविज्ञान का इतिहास क्या है। हम अपने आज की वीडियो में जानेंगे मनोविज्ञान के प्रमुख संप्रदाय। मनोविज्ञान में संप्रदाय से तात्पर्य है स्कूल। अलग अलग समय में अलग अलग मनोवैज्ञानिक आए और उन्होंने अपने अलग अलग संप्रदाय स्थापित किए। तो आज उन्हीं संप्रदाय के बारे में हम पढ़ेंगे। मनोविज्ञान का जो पहला संप्रदाय था उसका नाम था संरचनावाद, जिसे निर्मितवाद और निर्माणवाद भी बोलते हैं। इसके जनक विलियम वुंट को माना जाता है। जो दूसरा संप्रदाय था इसे प्रकारवाद या कार्यवाद से जानते हैं। इसके जनक विलियम जेम्स थे। इसके बाद जो संप्रदाय आया उसे व्यवहारवाद संप्रदाय कहते हैं, जिसके जनक जे बी वॉटसन हैं। उसके बाद जो संप्रदाय आया उसे हम गेस्टाल्टवाद या संज्ञानवाद संप्रदाय बोलते हैं। इसके जनक मैक्सिमम वर्दीमर को माना जाता है। उसके बाद जो संप्रदाय आया वह था मनोविश्लेषणवाद, जिसके जनक सिगमंड फ्रायड थे। और उसके बाद जो संप्रदाय आया वह था मानवतावाद संप्रदाय, जिसके जनक अब्राहम मैस्लो को माना जाता है। इसके बाद एक और संप्रदाय है जिसे हार्मिक संप्रदाय बोलते हैं, जिसके जनक विलियम मैकडूगल को माना जाता है। अब हम इन संप्रदाय के बारे में थोड़ा डिटेल में जानकारी लेते हैं। मनोविज्ञान के क्षेत्र में स्थापित होने वाला पहला संप्रदाय संरचनावाद संप्रदाय, जिसे निर्मितवाद संप्रदाय और निर्माणवाद संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। इसके प्रवर्तक या जनक विलियम वुंट थे और इनके समर्थक रहे थे टिचनर और एडलर। इस संप्रदाय की स्थापना अठारह में हुई, जब मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला स्थापित की गई थी, जो कि लिप्जिंग शहर जर्मनी में की गई। और उस विद्यालय का जो विश्वविद्यालय था उसका वर्तमान नाम कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी है, अठारह सौ उन्यासी में स्थापना हुई थी और मनोविज्ञान की पहली जो प्रयोगशाला थी तभी खोली गई थी। और विलियम वुंट को प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक भी माना जाता है। सबसे पहले विलियम वुंट ने चेतना का विज्ञान लाए थे। चेतना का अर्थ होता है आपके सामने होने वाली प्रत्येक वस्तु जिसका ज्ञान आप इंद्रियों के माध्यम से करते हैं, जैसे आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा से हम जो ज्ञान प्राप्त करते हैं उससे एक संप्रत्यय का निर्माण होता है। उस संप्रत्यय को ही हम चेतना कहते हैं। इसी चेतना को हम संवेदना भी कह सकते हैं। अर्थात इंद्रियों से प्राप्त होने वाला ज्ञान संवेदना कहलाता है। अर्थात विलियम वुंट ने सर्वाधिक अध्ययन संवेदना पर ही किया था, तो आप ये याद रखिए। संरचनावाद संप्रदाय के बाद एक नया संप्रदाय आया जिसे हम प्रकारवाद या कार्यवाद संप्रदाय के नाम से जानते हैं, जिसके जनक विलियम जेम्स थे। विलियम वुंट ने सर्वाधिक अध्ययन संवेदना पर किया था, जबकि विलियम जेम्स ने कहा हमें चेतना पर नहीं, चेतना के कार्यों का अध्ययन करना चाहिए। इसी मतभेद के कारण संरचनावाद से नए संप्रदाय का जन्म हुआ, जिसे हम प्रकारवाद या कार्यवाद संप्रदाय के नाम से जानते हैं।
विलियम वुंट ने संरचनावाद में चेतना और संवेदना पर बल दिया। संरचना को सिंपली एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे किसी ने आपकी आंखों को बंद करके आपको डेयरी मिल्क खिलाई और आप उसे पहले खा चुके हैं तो आपने उसे पहचान लिया, इसका पता आपको जीभ से मिला जो एक इंद्रिय है, यह चेतना हो गई। प्रत्यक्षीकरण, जो प्रकारवाद में चेतना के कार्यों में प्रत्यक्षीकरण पर बल दिया जाता है। तो प्रत्यक्षीकरण से तात्पर्य है जब हम किसी वस्तु की पहचान हो, उसका नाम पता हो और उसकी व्याख्या कर सकें। जैसे एक पेंसिल है, उसे हमने अपनी आंखों से देखा, हमें ज्ञान मिला, इससे चेतना का निर्माण हो गया। नाम क्या है? पेंसिल। व्याख्या क्या है? कि लिखने में काम आती है। तो ये आपका प्रकारवाद हो गया जिसमें हम चेतना के कार्यों पर बल दे रहे हैं। इसके बाद एक नया संप्रदाय आया जिसे व्यवहारवाद संप्रदाय के नाम से हम जानते हैं। इसके जनक जे बी वॉटसन को माना जाता है और इसके समर्थक B F Skinner, Pavlov, C L Hull और मैकडूगल को माना जाता है। इन सभी मनोवैज्ञानिकों को व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। ये चीज़ आप याद रखिएगा क्योंकि कुछ संज्ञानवादी मनोवैज्ञानिक हुए थे और कुछ व्यवहारवादी, तो ये व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक कहलाते हैं। 1913 ईस्वी में कोलंबस विश्वविद्यालय में जे बी वॉटसन ने व्यवहारवाद की नींव रखी थी और व्यवहार शब्द का सबसे पहले प्रयोग विलियम मैकडूगल ने 1905 में अपनी पुस्तक आउटलाइन ऑफ Psychology में किया था। तो ये पुस्तक का नाम आप याद रखिएगा, कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है कि व्यवहार शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में किया गया था। जे बी वॉटसन ने कुछ पुस्तकें लिखी हैं जो कि एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती हैं, तो आप याद रखिए। इनकी पहली पुस्तक आई थी 1914 ईस्वी में, जिसका नाम था व्यवहार मनोविज्ञान की तुलनात्मक अवधारणा। और कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मनो व्यवहार शब्द का प्रयोग सबसे पहले वॉटसन ने किस पुस्तक में किया, तो इसी पुस्तक में सबसे पहले व्यवहार शब्द का प्रयोग किया था। दूसरी पुस्तक इनकी 1919 ईस्वी में आई, इसका नाम है मनोविज्ञान व्यवहार का एक दृष्टिकोण। और जो तीसरी पुस्तक आई वो 1924 ईस्वी में आई थी, व्यवहारवाद, इसका नाम व्यवहारवाद ही था। इनको याद करने की सिंपल सी ट्रिक है कि टाइम में पाँच साल का गैप है, 1914, उसके बाद 1919 और फिर पाँच साल का 1924। आपको याद कैसे रखना है? आपको याद रखना है कि सबसे पहले आपने तुलना की, उसके बाद आपने दृष्टिकोण बनाया और उसके बाद आप व्यवहार को लेकर आए। तो आपको सिंपली याद हो जाएगी, पहली तुलनात्मक अवधारणा से हो जाएगा, दूसरा दृष्टिकोण और तीसरी व्यवहारवाद। वॉटसन ने कहा है कि व्यवहार की उत्पत्ति उद्दीपक और अनुक्रिया से होती है। इसके लिए आनुवांशिक गुणों का होना जरूरी नहीं है, बल्कि वातावरण इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि उद्दीपक क्या होता है, तो उद्दीपक जो हमें किसी कार्य करने के लिए उत्तेजित करता है, प्रेरित करता है, वह उद्दीपक कहलाता है। और अनुक्रिया, जिस चीज़ से हम उत्तेजित होकर हम जो रिस्पॉन्स देते हैं, हम जो कार्य करते हैं, वह अनुक्रिया कहलाता है।
जैसे हम सूर्य के तेज प्रकाश में निकलते हैं या देखने का प्रयास करते हैं तो सूरज का जो तेज प्रकाश होता है यह उद्दीपक कहलाता है और हमारी तेज प्रकाश के कारण जो आंखें बंद हो जाती हैं यह अनुक्रिया कहलाती है, जिसे हम रिस्पॉन्स कहते हैं इंग्लिश में, और उद्दीपक को हम इंग्लिश में स्टिमुलस कहते हैं। तो ये आप याद रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें यह बनता है कि जे बी वॉटसन ने व्यवहार की उत्पत्ति में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसकी मानी है, अनुवांशिक गुणों की या वातावरण की? तो आपका राइट आंसर होगा वातावरण की। जे बी वॉटसन ने वातावरण की महत्वपूर्ण भूमिका मानी है व्यवहार की उत्पत्ति में, ना कि अनुवांशिक गुणों की।
इसके बाद एक नया संप्रदाय आया जिसे हम संज्ञानवाद संप्रदाय के नाम से जानते हैं। इसके जनक मैक्सिमम वर्थिमर को माना जाता है, जबकि इसके समर्थक कर्ट लेविन, कर्ट कोफ्का और कोहलर थे। गेस्टाल्टवाद जर्मन भाषा का शब्द है जिसकी उत्पत्ति अंग्रेजी भाषा के शब्द गेस्टाल्ट से हुई है, जिसका अर्थ होता है संपूर्ण या समग्र। हमने अपने लास्ट वीडियो में देखा था कि मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान माना गया, उसके बाद मन व मस्तिष्क का विज्ञान माना गया, उसके बाद चेतना का विज्ञान माना गया और लास्ट में आकर व्यवहार का विज्ञान माना गया। इन गेस्टाल्टवादियों का मानना था कि जो मनोविज्ञान है वो चेतना व व्यवहार दोनों का मिक्सअप है। जैसे चेतना जो होती है वो मानसिक स्थिति का आंतरिक रूप होता है, वहीं जो व्यवहार होता है वो व्यक्ति के मानसिक स्थिति का बाह्य रूप होता है। अगर इन दोनों में से हम किसी एक बिंदु को लेते हैं, जैसे या तो हम चेतना को ले लें या हम व्यवहार को ले लें, तो क्या व्यक्ति पूर्ण होगा? नहीं होगा ना। ये पूर्ण तब होगा जब हम दोनों तत्वों को एक साथ सम्मिलित करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि यह संप्रदाय मनोविज्ञान को चेतना व व्यवहार दोनों का विज्ञान मानता था। इस संप्रदाय को संज्ञानवाद संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह अंतर्दृष्टि या सूझ के सिद्धांत पर बल देती है। इस संप्रदाय में सबसे अधिक जोर संज्ञान के तत्वों पर देते हैं जो कि बुद्धि, मनन, सोच या विचारधारा हैं।
इस संप्रदाय से एक आपको एक क्वेश्चन बनता है कि कौन सा संप्रदाय पूर्ण से अंश की ओर पढ़ाने या जाने पर बल देता है, तो आपका आंसर होगा संज्ञानवाद या गेस्टाल्टवाद संप्रदाय। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखना आपको।
इसके बाद एक नया संप्रदाय आया जिसे हम मनोविश्लेषणवाद संप्रदाय के नाम से जानते हैं। इसके जनक थे सिगमंड फ्रायड और इसके समर्थक थे एडलर और युंग। कई जगह युंग की जगह जुंग लिखा होता है, ये इनके शिष्य थे दोनों। सिगमंड फ्रायड ने व्यवहार में मन मस्तिष्क का अहम रोल बताया और इन्होंने मन को तीन भागों में बांटा था, चेतन मन, अचेतन मन और अर्धचेतन मन। इनका अपने में ही एक अलग बड़ा टॉपिक बनता है जिसे मैं एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा। अभी बस इतना जानिए कि इन्होंने मन को चेतन, अचेतन और अर्धचेतन में बांटा और मनुष्य के व्यक्तित्व को इदम, अहम और पराहम में बांटा था। इसके बाद एक और संप्रदाय आया जिसे हम मानवतावाद संप्रदाय के नाम से जानते हैं। इसके जनक थे अब्राहम मैस्लो और इनके समर्थक थे कार्ल रोजर्स और ओलपोर्ट। हमने जाना कि सबसे पहले संरचनावाद संप्रदाय आया जिसमें सबसे अधिक महत्व संरचना को दिया गया। उसके बाद आया प्रकारवाद संप्रदाय, इसमें सबसे अधिक महत्व चेतना के कार्यों को दिया गया। उसके बाद आया व्यवहार संप्रदाय, इसमें सबसे अधिक महत्व व्यवहार को दिया गया। उसके बाद आया गेस्टाल्टवाद संप्रदाय, जिन्होंने समग्र या पूर्णता पर महत्व दिया या संज्ञान के बिंदुओं पर। जबकि अब्राहम मैस्लो का मानना था कि इन सब के बजाय हमें मानव की आवश्यकताओं को समझना चाहिए, मानव की मांगों को समझना चाहिए। इन्होंने इसके अंदर एक सिद्धांत दिया जिसे मांग या आवश्यकता का सिद्धांत कहते हैं। इन्होंने कहा व्यक्ति अपने अस्तित्व के लिए जब किसी वस्तु की कमी महसूस करता है तो उस वस्तु को प्राप्त करने के लिए प्रेरित हो जाता है। मैस्लो ने मनुष्य की पांच आवश्यकताएं बताईं।
पहली आवश्यकता थी शारीरिक या दैहिक मांग, दूसरी थी सुरक्षा की मांग, तीसरी सामाजिक मांग, चौथी सम्मान की मांग और अंतिम आत्मानुभूति की मांग। शारीरिक या दैहिक मांग में मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं आ जाती हैं, जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, ठीक है। उसके बाद आती है सुरक्षा की मांग, जिसमें मनुष्य अपनी सुरक्षा चाहता है। तीसरी आती है सामाजिक मांग, जिसमें मनुष्य जो होता है वो एक अच्छा समाज चाहता है खुद के लिए। और चौथी मांग होती है सम्मान की मांग, जिसमें मनुष्य ये अपेक्षा करता है कि दूसरे लोग उसे सम्मान दें।
और अंतिम मांग होती है आत्मानुभूति की मांग। इसमें क्या होता है, इसमें व्यक्ति भेदभाव से परे होता है, तथ्यों को स्वीकारता है, उसमें सहजता होती है, रचनात्मकता होती है। इसमें बड़े महात्मा, साधु संत वगैरह आ जाते हैं। इनकी संख्या सिर्फ पाँच परसेंट होती है, बाकी चारों की नाइन्टी फाइव परसेंट। तो मैस्लो के मूलभूत सिद्धांत में पांच आवश्यकताएं जो बताई गई ये थी। इसके बाद इसमें जो सबसे प्रबल मांग, ये क्वेश्चन में कभी कभी काफ़ी पूछ लेता है कि सबसे प्रबल मांग कौन सी थी अब्राहम मैस्लो की, तो वो थी शारीरिक एवं दैहिक मांग। और सबसे कमज़ोर मांग जिसे माना गया है वो है आत्मानुभूति की मांग। तो आप ये याद रखिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये दो क्वेश्चन काफ़ी पूछ लेता है।
तो हमारा आज का वीडियो यहीं पे कंप्लीट होता है। हम अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। Thank you.